नमस्कार दोस्तों, नब्बे शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय डिक्टेशन शुरू होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने एक बार फिर कर्जदारों को राहत पहुँचाने का प्रयास किया है। उसने संशोधित दिशा निर्देश जारी कर कहा है कि अगर कोई कर्जदार समय पर किस्त नहीं चुका पाता तो बैंक उससे दंड शुल्क तो वसूल सकते हैं, मगर उस पर चक्रवृद्धि ब्याज नहीं ले सकते। हालाँकि यह निर्देश नया नहीं है। अप्रैल में ही इसका प्रस्ताव आया था और मई में आरबीआई ने दिशा निर्देश जारी कर कहा था कि बैंक दंड शुल्क पर चक्रवृद्धि ब्याज ना वसूले, मगर बैंकों ने इस पर अमल नहीं किया, जिसके चलते आरबीआई को संशोधित दिशा निर्देश जारी करने पड़े हैं। दरअसल कोरोना महामारी के बाद बहुत सारे लोगों की आमदनी घट गई है, बहुत सारे लोगों के रोजगार छिन गए। फिर महँगाई पर काबू पाने के लिए आरबीआई ने रेपो दरों में बढ़ोतरी कर दी। ऐसे में जिन लोगों ने मकान, दुकान, वाहन आदि के लिए कर्ज लिए थे, उन्हें किस्तें चुकाने में दिक्कतें पेश आने लगी। बहुत सारे लोग आज भी किस्तें चुकाने में विफल हो रहे हैं। ऐसे में बैंकों ने दंड शुल्क को अपने पूंजी निर्माण का जरिया बना लिया। उन्होंने दंड शुल्क पर भी चक्रवृद्धि ब्याज वसूलना शुरू कर दिया। इसे लेकर ग्राहकों ने शिकायत दर्ज कराई और आरबीआई ने इस पर गंभीरता दिखाते हुए दिशा निर्देश जारी किए। दरअसल किस्तें ना चुकाने पर दंड शुल्क का प्रावधान इसलिए किया गया था कि ग्राहकों को कर्ज चुकाने को लेकर अनुशासित किया जा सके।
दंड शुल्क को मूलधन में शामिल नहीं किया जा सकता। बैंक किस्त की राशि का एक से दो फीसद तक दंड शुल्क लगा सकते हैं, मगर बैंकों ने इसे अपनी पूंजी निर्माण का माध्यम समझकर दंड शुल्क पर भी ब्याज जोड़ना शुरू कर दिया। यह कारोबारी नैतिकता के भी खिलाफ है। हालांकि यह प्रवृत्ति भी नई नहीं है। कोरोना काल में जब लोगों की आमदनी बंद हो गई थी, काम धंधे रुक गए थे, तब सरकार ने हर तरह के कर्जदारों को राहत देते हुए आदेश जारी किया था कि बंदी के समय में अगर कोई व्यक्ति अपनी किस्तें चुकाने में विफल होता है तो उससे किसी तरह का दंड ना वसूला जाए और उन किस्तों का भुगतान उसे बाद में करने की भी सहूलियत दी जाए। मगर बैंकों ने उन किस्तों को मूलधन में जोड़कर चक्रवृद्धि ब्याज वसूलना शुरू कर दिया था। तब भी आरबीआई को दखल देना पड़ा था। दरअसल बैंकों का कारोबार ही इस बात पर टिका होता है कि वे ग्राहकों को अधिक से अधिक कर्ज देकर उनसे ब्याज वसूलें। इसलिए बैंक ग्राहकों को कर्ज देने का प्रस्ताव देते रहते हैं, मगर उस कर्ज के पीछे ब्याज जोड़ने में वे जिस तरह की मनमानी करते देखे जाते हैं। स्टॉप।